नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों अगर आप अभी सोमवार की व्रत रखें तो भूल करके ये दो सब्जी अपने घर में मत बनवाइएगा, आपके व्रत टूट जाएंगे। और ऐसा माना जाता है कि ये दो फल खाने से भगवान भोलेनाथ बहुत प्रसन्न होते हैं और उपवास रखें, व्रत रखें हैं, उसके प्रभाव बढ़ जाते हैं। दोस्तों इस वर्ष 2023 में सावन का महीने बहुत ही खास होने वाले हैं। इसलिए दोस्तों खास होने वाले क्योंकि इस वर्ष जो मास है वो 12 मास न होकर के 13 मास रहने वाले हैं। दोस्तों इस वर्ष मलमास अत्यधिक होने वाले हैं। मलमास के कारण इस बार सावन महीने 2 महीने का होने वाला है और इस बीच मलमास 18 जुलाई से शुरू होकर के 16 अगस्त तक रहेगा और ये संयोग 19 साल बाद आता है। दोस्तों 2004 में यह संयोग बना था। ऐसा माना जाता है कि मलमास में अधिक मास में अगर भगवान भोलेनाथ की पूजा किया जाए या फिर कोई भी देवी देवताओं की पूजा किया जाए तो उनके प्रभाव 10 गुना ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो आइए धर्मशास्त्र के अनुसार जानते हैं कि मलमास क्या है। दोस्तों ऐसा बताया जाता है पंचांग के अनुसार 3 साल में एक बार मलमास पड़ता है, इसे हम अधिक मास या फिर पुरुषोत्तम मास कह सकते हैं। मलमास भगवान विष्णु जी को समर्पित होता है और इस अवधि में विष्णु भगवान की उपासना करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों सावन का जो महीने हैं ये बाबा भोलेनाथ को समर्पित हैं। इसलिए दोस्तों इस वर्ष अगर आप भोलेनाथ जी की पूजा करते हैं तो भगवान विष्णु के बिना पूजा करे ही आपको भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद प्राप्त हो जाएगा, कृपा प्राप्त हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को मलमास संबंधी संपूर्ण जानकारी बताऊंगा, क्या फल खाना चाहिए, किस फल को खाने से भोलेनाथ जी के भोलेनाथ जो शीघ्र प्रसन्न होते हैं, सावन के महीने में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप सभी दर्शकों को सीखने को मिलेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों को छोटा सा जानकारी बता दूं कि कैसे हुई मलमास की उत्पत्ति। मलमास की उत्पत्ति हिरण्यकश्यप के कारण की गई थी। दोस्तों दरअसल जब हिरण्यकश्यप ने भगवान ब्रह्मा की घोर तपस्या की थी तो उसे वरदान मिला था कि मुझे कोई न दिन में मार सके, न रात में मार सके, न घर में मार सके, न घर के बाहर मार सके और न कोई मुझे वर्ष के 12 माह में मार सके। और हिरण्यकश्यप की वध की कथा तो आपने जरूर सुना होगा दोस्तों, किस तरह नरसिंह भगवान ने आधे मानव और आधे शेर के अवतार में प्रकट हुए और हिरण्यकश्यप का वध किया था। उसके वरदान के अनुसार ही वर्ष में 12 माह की जगह 13 माह किए गए। अर्थात दोस्तों आप सभी दर्शकों को पता है कि वर्ष में 12 माह होते हैं, लेकिन भगवान हिरण्यकश्यप को भगवान जो है नरसिंह जी हिरण्यकश्यप को मारने के लिए 13 माह बनवाए। इसलिए दोस्तों ये जो मलमास है ये भगवान विष्णु जी को समर्पित होता है। इसलिए दोस्तों आप लीप ईयर की तरह इसे मान सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं सावन सोमवार संबंधी संपूर्ण जानकारी। उससे पहले सभी लोगों से निवेदन करना चाहूंगा, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बाजू में बने बेल का आइकन प्रेस कर लेना ताकि इस प्रकार की ज्ञान भरी जानकारी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।
दोस्तों आज इस वीडियो में जानते हैं 2023 में सावन सोमवार की लिस्ट। दोस्तों सावन के पहले जो सोमवार हैं 10 जुलाई को हैं, सावन का दूसरे सोमवार 17 जुलाई को है, सावन का तीसरा सोमवार 24 जुलाई को है, सावन का चौथा सोमवार 31 जुलाई को है, सावन का पांचवा सोमवार 7 अगस्त को है, सावन का छठवां सोमवार 14 अगस्त को है, सावन का सातवां सोमवार 21 अगस्त को है और सावन का आठवां सोमवार 28 अगस्त को है। दोस्तों सावन के महीने में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों सावन में खान पान को लेकर के शास्त्रों में कुछ विशेष नियम बताए गए हैं। इन नियम को न मानने से सिर्फ न मानने से सिर्फ हमारा स्वास्थ्य बेहतर होगा, बल्कि दोस्तों हमें भगवान भोलेनाथ की भी कृपा प्राप्त होता है। सावन में हरा साग खाना मना किए गए हैं। आज हम इस बात का धार्मिक एवं वैज्ञानिक दोनों पहलू में बात करेंगे। अर्थात दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा कि सावन के महीने में साग क्यों नहीं खाना चाहिए, सावन के महीने में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, और शास्त्र जानकारी बताऊंगा और कुछ वैज्ञानिक तथ्य भी बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलना और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखना। दोस्तों धार्मिक मान्यता है कि शास्त्रों में शास्त्रों के नियम अनुसार सावन के महीने में साग नहीं खाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को प्रकृति बेहद प्रिय है, प्रकृति अर्थात माता पार्वती जी। ऐसे में साग और पात को तोड़ करके खाना शुभ नहीं माना जाता। जो लोग प्रकृति के साथ खिलवाड़ करते हैं उन्हें भोलेनाथ माफ नहीं करते। तो ऐसा करने से शिव जी अप्रसन्न रहते हैं, आपके ऊपर में नाराज रहते हैं। सावन के महीने में इस वजह से साग नहीं खाना चाहिए, भोलेनाथ आपसे नाराज हो सकते हैं। वैज्ञानिक मान्यता, वैज्ञानिक तर्क यह कहता है कि सावन के महीने में साग में पित्त बढ़ने वाले तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है, जो कि पाचन में समस्या पैदा करते हैं। दूसरी तरफ सावन में बारिश अधिक होती है और अधिक बारिश होने पर हरे साग में कीट पतंगे की संख्या बढ़ जाती है, तो ऐसे में उन्हें खाना अच्छा नहीं माना जाता, इसे पाप के तुल्य माना जाता है। तो दोस्तों इस वजह से सावन के महीने में साग नहीं खाना चाहिए। अब दही को जानते हैं कि सावन के महीने में दही क्यों नहीं खाना चाहिए। धार्मिक मान्यता कि दही से शरीर जो है शीतल होता है, अर्थात दोस्तों शरीर की जो गर्माहट होती है दूर होती है। और इस समय भगवान भोलेनाथ के शरीर विष के कारण, अर्थात दोस्तों जब भगवान भोलेनाथ भूलोक पर आते हैं तो विष के कारण उनके शरीर पर गर्माहट बढ़ जाती है। तो स्वयं अब जो है दही न खा करके भगवान भोले भोलेनाथ जी को अभिषेक करते हैं तो भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। अगर आप दही खाते हैं तो दोस्तों माता अन्नपूर्णा नाराज होती है और चंद्र दोष लगता है, इसलिए सावन के महीने में दही नहीं खाना चाहिए। अब वैज्ञानिक महत्व जानते हैं तो सावन के महीने में मौसम में पहले से ही नमी और ठंडक रहती है, दही की तासीर भी ठंडी होती है, तो ऐसे में दही का सेवन करने से आपको सर्दी जुकाम की समस्या हो सकती है। इसलिए अधिक इसलिए दोस्तों जो है दही नहीं खाना चाहिए, ऐसा हमारे जो है वैज्ञानिक मान्यता है।
दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं कि अब सावन के महीने में हमें क्या खाना चाहिए। सावन सोमवार के व्रत रखे हैं तो पूजन के बाद आपको भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिन सात्विक भोजन ही करें। अगर सावन सोमवार की व्रत नहीं रखे हैं तो सात्विक भोजन करें। ये निर्जला व्रत नहीं होता, इसलिए सेंधा नमक से बनी हुई चीजें आप जो दोस्तों खा सकते हैं। व्रत के चलते दिन में एक बार ही आप जो है नमक युक्त खाना खा सकते हैं। अगर आप सिर्फ फलाहार पर व्रत रखते हैं तो मौसमी फल का सेवन कर सकते हैं। इसमें जैसे कि सेब है, अनार है, केला है, नाशपाती है, आप इनके जूस भी पी सकते हैं। इससे आपके शरीर में किसी भी प्रकार का डिहाइड्रेशन भी नहीं होगा, आपके शरीर में सुस्ती एवं कमजोरी भी नहीं आएगा। अगर आप सब्जी बनाना चाहते हैं तो सावन में आप जो है कई तरह की सब्जी जैसे कि लौकी है, अरबी है, कद्दू है इत्यादि का सेवन कर सकते हैं। यह शुद्ध और सात्विक आहार माना जाता है। इसके अलावा कई तरह के ताजे फल का भी आप जो है सेवन कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ जी की पूजा में क्या ना चढ़ाएं। शिव पुराणों में स्पष्ट लिखे कि भगवान शिव जी को तुलसी और हल्दी कभी नहीं चढ़ाना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको प्रति, म-, प्रतिकूल फल प्राप्त होता है। अर्थात दोस्तों आपको भगवान भोलेनाथ की जो आशीर्वाद मिलना चाहिए वो आशीर्वाद ना मिल करके दोस्तों आपको प्रतिकूल फल प्राप्त होता है। चलिए दोस्तों एक उपाय बता रहा हूं, जिस उपाय को अगर आप सावन की सोमवार में करते हैं तो आपकी शीघ्र मनोकामना पूर्ण होगा। दोस्तों हमने यह उपाय स्वयं आजमा करके अपने जीवन में देखे हैं। तो सावन में रोज कम से कम इक्कीस बेलपत्र, इक्कीस बेलपत्र पर आपको चंदन से ओम नमः शिवाय लिखना है और शिवलिंग पर चढ़ाना है। दोस्तों इससे सारी मनोकामना आपकी शीघ्र पूरी होती है। भगवान शिव को अगर आप जो है चावल के दाने चढ़ाते हैं दोस्तों वो जल्दी प्रसन्न होते हैं, लेकिन अखंडित चावल के दाने चढ़ाना चाहिए, वो भी इक्कीस की संख्या में। इक्कीस बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके सफेद चंदन से चढ़ाए और इक्कीस चावल के दाने चढ़ाएं, इससे भगवान भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। सावन सोमवार में किन चीजों का करे दान। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि सावन सोमवार व्रत के दौरान अगर आप इन चीजों का दान करते हैं तो भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। ये पांच ऐसी चीज हैं जिसे अगर निर्धन से निर्धन व्यक्ति भी दान कर दें तो वह शीघ्र धनवान बन जाते हैं। दोस्तों पहले है दोस्तों चांदी के शिवलिंग। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि आप चाहते हैं कि आपकी हर मनोकामना शीघ्र पूरी हो जाए, कोई विशेष कार्य में आपको जो है सफलता जल्दी मिल जाए, तो सावन सोमवार पर चांदी से बने शिवलिंग का मंदिर में दान करना सर्वोत्तम माना जाता है। जल्दी आप दान करें, किसी भी मंदिर में भगवान भोलेनाथ जी के जाइए, चाहे छोटा सा शिवलिंग क्यों ना हो, चांदी से बने शिवलिंग भगवान भोलेनाथ को भेंट करें, वो जल्दी प्रसन्न होते हैं। नाग नागिन के जोड़ा का दान करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है तो सावन सोमवार पर नाग नागिन का जोड़ा मंदिर में दान करने से काल सर्प दोष के प्रभाव कम किया जा सकता है। राहु एवं केतु के प्रभाव भी समाप्त होते हैं। चावल का दान। शास्त्रों के अनुसार यदि आपकी कुंडली में कमजोर चंद्र को मजबूत करना चाहते हैं तो सावन सोमवार में जरूरतमंद को, गरीब लोगों को चावल का दान जरूर करें। इसके अलावा साबुत चावल की खीर बना करके भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं, केवल अर्पित कर सकते हैं। दोस्तों इस खीर को मंदिर में प्रसाद के रूप में सभी लोगों में जो वितरण भी कर सकते हैं। भोलेनाथ की से जल्दी कृपा मिलती है। कुंडली में जो कमजोर, कमजोर है आपके चंद्र वो मजबूत होते हैं।
अब जानते हैं रुद्राक्ष के दान करने का क्या बेनिफिट है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार यदि आप जो है शारीरिक व मानसिक रूप से परेशान रहते हैं तो सावन सोमवार सावन सोमवार के किसी भी दिन रुद्राक्ष का दान करें। कैसे दान करना? शिव मंदिर में जाकर किसे समर्पित करना है और किसी योग्य ब्राह्मण को जाकर के दान कर देना है। ऐसा करने से आपको शारीरिक व मानसिक कष्ट से छुटकारा मिलेंगे, साथ ही आपकी हर मनोकामना शीघ्र पूर्ण होगी। अब जानते हैं गुण की दान, जो कि पांचवा एवं अंतिम दान है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं और इसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो सावन सोमवार पर जरूरतमंद या फिर किसी गरीब व्यक्ति को गुड़ का दान जरूर करें। इस उपाय से आपको धन संबंधी समस्या जो आपके जीवन में है वह तत्काल दूर होते हैं। गुड़ के दान करने से भगवान शंकर जी जल्दी प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, अगर आप भोलेनाथ जी की जल्दी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो सावन सोमवार पर यह चीज जरूर खाना। पहला चीज है दोस्तों, अगर सावन सोमवार पर आप जो है जैसे तैली चीज नहीं खाते हैं, तैली चीजों का त्याग करते हैं और सात्विक भोजन करते हैं। सात्विक भोजन में जैसे कि दोस्तों आप मान के चलिए जैसे कि नमक युक्त चीजों का त्याग कर देते हैं और फल का सेवन करते हैं। जैसे कि दोस्तों फल में है सेब है, चुकंदर है, गाजर है इत्यादि चीजों का सेवन करते हैं तो भोलेनाथ बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। जो साधक सावन भर अगर भूमि में शयन करते हैं, इस पर भगवान शंकर जी जल्दी प्रसन्न होते हैं और अपनी कृपा जल्दी दिखाते भी हैं। और ऐसे साधक के जीवन में अनेकों प्रकार के चमत्कार भी होते हैं। दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना, अगर भगवान भोलेनाथ जी के व्रत रखे हैं तो सात, सात्विक ही रहें, दाढ़ी इत्यादि वगैरह ना बनवाएं, बाल ना कटवाएं। और दोस्तों ज्यादा से ज्यादा आप जो है फास्ट फूड खाने की प्रयास करें, जैसे कि सेब हैं, गाजर हैं, नाशपाती हैं इत्यादि चीजों का सेवन करें। दोस्तों, यह जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों, और इस जानकारी को अपने दोस्तों यारों में आगे जरूर शेयर करना ताकि उन्हें भी यह जानकारी प्राप्त हो। और यह जानकारी कैसा लगा बिल्कुल ही कमेंट करके बताना ना भूलना। मैं जल्द जुड़ूंगा दोस्तों आप सभी से किसी नए और अच्छे जानकारी के साथ। आज की जानकारी बस इतना ही। वीडियो में आखिरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।